टाइल्स चाहिए हो या फरनीचर चले आईए क्लासिक टाइल्स एम राजिस्तान फरनीचर इलाबाद बैंक जो अब न्यू इंडियन बैंक है पंधाना रोड पर दियेगे नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं करना जा रहा है दरशल आपको बता दें जिनके साथ हमला हुआ है उनका ये कहना है कि खंडवा में महौल खराब करने की ये प्लानी है और कुछ लोग ये चाहते ही नहीं कि खंडवा में महौल अच्छा रहे लगातार इस तरह की हरकत करते हैं आने वाले समय में पाक रमजान का महीना है और इस महीने के आने से ठीक पहले पिछले वर्ष भी इसी तरीके की वारदात हुई थी कुछ लोग खंडवा में खुरा पाती है जो खंडवा का महौल खराब करना चाहते हैं और उनकी कोशिश लगातार जारी रहती है ऐसे लोगों के विरुद कठोर कारवाई की जाए आपको बता दें कि जो फर्यादी हैं जिनके साथ ये वारदात हुई फिलाल वो कोतवाली थाने में रिपोर्ट कर रहे हैं और उनकी फर्याद पर एफायर रेइस्टर की जा रही है आपको बता दें कि इस समय पुलिस की टीम भी मुस्तायद है और जले भी चौक पर लगे CCTV कैमरे की निगराने भी शुरू कर दी है उसमें बदमाशों की तलाश शुरू कर दी है पुलिस की टीम काम पर लग गई है यह वो शक्स है पर लगें पर लगें आपने उन्होंने बताया कि किस तरीके से उनके साथ वारदात हुई जादी शाबुदीन का यह कहना है कि वो आरेन शीट बेशते हैं और घर पर जाने से पहले फूरूट्स खरीद रहे थे इस दोरान उनके साथ यह वारदात हुई और खंडवा में जब भी रमजान का महीना आता उससे पहले इसी तरह के परियास शुरू हो जाते हैं ताकि माहौल खराब हो सके लेकिन आपको बता दें कौम के लोगों का ज़्यादा तर कहना है कि वो इसे खुरापातियों के खुरापात के काबू में नहीं आने वाले प पुलिस ने सभी आरोपियों को पकड़ लिया है इस बार भी पकड़ लेंगे क्योंकि आपको बता दें जले भी चौक पर पुलिस के ही कैमरे लगे हुए जो बहुत हाई डेफिनेशन वाले कैमरे हैं और जल्द उनकी उनको आइडेंटिफाई करके उनको पकड़ लिया ज पुलिस ने सभी को समझाईश दी कि पुलिस अपना काम शुरू कर चुकी है जल्द बदमाशों को पकड़ेंगे जिसके बाद जो युवा है वो नारास्तों हैं लेकिन फिलाल ठाने से वो जा चुके हैं और जो फर्यादी हैं उनकी शिकायत पर एफायर रेइस्टर्ड की कर सकते हैं